राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंदिरा एकादशी के नाम से जाना जाता है। यह एकादशी इसलिए भी खास होती है क्योंकि यह श्राद्ध पक्ष यानी पितृपक्ष के दौरान आती है। इस साल यह एकादशी 21 सितंबर दिन बुधवार को है। इंदिरा एकादशी के दिन भगवान विष्णु के शालिग्राम स्वरूप का पूजन किया जाता है। इंदिरा एकादशी को लेकर शास्त्रों में बताया गया है कि इस एकादशी के प्रभाव से उन पितरों को भी मोक्ष की प्राप्ति होती है, जिन्हें यमराज का दंड भुगतना पड़ता है। इस व्रत को करने से उनके परिजन यमलोक के यात्रा से मुक्त होते हैं और उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। यदि आप पितृपक्ष में मृत पितरों का श्राद्ध तर्पण या पिंडदान किसी कारण से नहीं कर पाए हैं तो इंदिरा एकादशी का व्रत और पूजन ज़रूर करें। इस एकादशी व्रत के कारण पितृ नर्क की यातना से मुक्त होकर स्वर्गलोक को चले जाते हैं। यही कारण है कि इस एकादशी को पितरों के लिए महत्वपूर्ण माना गया है। राजा इंद्रसेन ने भी अपने मृत माता पिता को नरक की यातनाओं से मुक्त करने के लिए इस व्रत को किया था। दोस्तों, पितृपक्ष पितरों को समर्पित होता है और शास्त्रों में पितरों के देवता भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी ही बताए गए हैं। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से ही पितरों को मोक्ष प्राप्त होता है और एकादशी तिथि भगवान लक्ष्मी नारायण को समर्पित होती है। इसलिए इंदिरा एकादशी के दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा जिसे प्राप्त हो जाती है, उनके पितृ भी तर जाते हैं और उन्हें पितरों का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के पूजन के साथ ही तुलसी जी का पूजन अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि तुलसी जी भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय हैं। इस बार इंदिरा एकादशी का व्रत 21 सितंबर दिन बुधवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 22 सितंबर को किया जाएगा। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 22 सितंबर की सुबह छह बजकर नौ मिनट से सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट तक। द्वादशी तिथि देर रात को समाप्त होगी, इसलिए शुभ मुहूर्त में पारण ना कर सके तो संध्या काल से पहले पारण अवश्य ही कर लें।
एकादशी के दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के साथ साथ तुलसी जी का पूजन भी अवश्य ही किया जाता है, क्योंकि तुलसी जी भगवान विष्णु को बहुत प्रिय हैं और तुलसी जी के पूजन के बिना और तुलसी दल भगवान विष्णु जी को अर्पित किए बिना भगवान विष्णु का पूजन अधूरा माना जाता है।
हिंदू धर्म में तुलसी जी का बहुत ही प्रमुख स्थान है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी जी को बहुत ही पूजनीय और पवित्र माना गया है। तुलसी जी भगवान विष्णु को विशेष प्रिय हैं, इसलिए मान्यता है कि जिस घर में तुलसी जी को स्थापित करके उनकी सेवा, पूजा अर्चना की जाती है, उस घर में माँ लक्ष्मी जी की सदैव कृपा बनी रहती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देव और दानवों द्वारा किए गए समुद्र मंथन के समय जो अमृत धरती पर छलका, उसी से तुलसी जी की उत्पत्ति हुई। ब्रह्मा जी ने तुलसी जी को भगवान विष्णु को सौंपा। भगवान विष्णु योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण और पांडुरंग श्री बालाजी के पूजन के समय तुलसी पत्रों का हार उनकी प्रतिमाओं को अर्पण किया जाता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, तुलसी जी के पत्ते भगवान विष्णु के पूजन के लिए आवश्यक होते हैं। भगवान विष्णु तुलसी जी के पत्तों के बिना भोग स्वीकार नहीं करते। इसी तरह तुलसी जी के बीज की माला भी भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों के जाप के लिए आवश्यक होती है। तुलसी जी की माला पर मंत्रों का जाप करने से मंत्र जल्दी ही सिद्ध होते हैं और धन संबंधी समस्याएं भी दूर होती हैं। साथ ही भगवान श्री कृष्ण को तुलसी जी की मंजीरी अर्पित की जाती है। पर क्या आप जानते हैं तुलसी जी के पत्ते, तुलसी जी के बीजों की माला और मंजरी के साथ साथ ही तुलसी जी की मिट्टी भी बहुत ही चमत्कारी होती है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी जी की मिट्टी में दरिद्रता और गरीबी का नाश करने की शक्ति होती है। एक चुटकी तुलसी जी की मिट्टी चमका देगी आपका भाग्य। शास्त्रों में बताया गया तुलसी जी की मिट्टी का ये आसान सा उपाय करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। साथ ही दरिद्रता और गरीबी का नाश होता है और कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर होती हैं। अगर लंबे समय से दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है तो आप एकादशी के दिन तुलसी जी की मिट्टी से करें ये आसान सा उपाय।
दोस्तों, यह उपाय आप दिन में या रात में किसी भी समय कर सकते हैं। अगर आप दिन में यह उपाय कर रहे हैं तो पहले तुलसी जी पर जल चढ़ाकर तुलसी जी का पूजन करें। अगर रात के समय यह उपाय कर रहे हैं तो आप तुलसी जी पर जल ना चढ़ाएं। उपाय करने के लिए शुद्ध होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक पात्र में शुद्ध जल लें। अगर आपके घर में गंगा जल है तो जल के पात्र में आप थोड़ा सा गंगा जल भी अवश्य ही डाल लें।
इसके बाद तुलसी जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और सुगंधित धूप बत्ती जलाएं।
हो सके तो तुलसी जी को पुष्प भी अर्पित करें। इसके बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और तुलसी माँ को प्रणाम करें। प्रणाम करने के बाद तुलसी जी के इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। मंत्र है ओम सुभद्राय नमः। मंत्र है ओम सुभद्राय नमः। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करने के बाद तुलसी माँ से अपने कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें, दरिद्रता गरीबी का नाश करने की प्रार्थना करें और दुर्भाग्य को दूर करने की भी प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद तुलसी जी के चरणों के पास से, यानी कि तुलसी जी की जड़ के पास से, अपनी अनामिका उंगली से थोड़ी सी मिट्टी लें और इस मिट्टी से अपने माथे पर तिलक करें। माथे पर तिलक करने के बाद इस मिट्टी को आप जल में डाल दें। जो लोटे में आपने जल बचाकर रखा है उसमें आपको थोड़ी सी मिट्टी डाल देनी है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी जी की जड़ की मिट्टी से माथे पर तिलक करने से दरिद्रता और गरीबी का नाश होता है और भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होती है। तिलक करने के बाद आप तुलसी जी को प्रणाम करें और जल में जो आपने मिट्टी डाली है, अब इस जल से आप अपने पूरे घर में छिड़काव करें। ध्यान रखें, अशुद्ध जगह जैसे कचरा रखने का स्थान या बाथरूम में आप इस जल का छिड़काव ना करें और बचे हुए पूरे घर में आप इस जल का छिड़काव अवश्य करें। तुलसी जी की मिट्टी गंगा जल में मिलाकर अगर पूरे घर में छिड़काव किया जाता है तो इससे नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है और जहाँ नकारात्मक ऊर्जा नहीं होती उस घर में कलह और अशांति नहीं होती और जहाँ कलह और अशांति नहीं होती वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है। आप तुलसी जी की मिट्टी का तिलक अपने परिवार के सभी सदस्यों के माथे पर जरूर करें। इससे परिवार की दरिद्रता और गरीबी जल्दी ही दूर हो जाएगी। साथ ही परिवार के सभी सदस्यों को अपने कार्यों में सफलता मिलेगी। दरिद्रता और गरीबी को दूर करने का शास्त्रों में बताया गया यह अचूक उपाय है, लेकिन इस उपाय को करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। अगर आपके घर में तुलसी जी नहीं है तो आप घर के बाहर मंदिर में लगी हुई तुलसी जी का पूजन करके वहां से मिट्टी ला सकते हैं। और आप रोजाना अगर मिट्टी नहीं ला सकते तो एक बार में आप मिट्टी ले आएं और इस मिट्टी को लाकर अपने मंदिर में एक डिब्बी में रख लें और रोजाना इससे अपने माथे पर तिलक करें। पर ध्यान रखें, आपको मिट्टी ऐसी ही तुलसी जी की लानी है जिनका पूजन होता हो और जो साफ जगह पर लगी हो, यानी कि अशुद्ध जगह पर लगी हुई कोई भी तुलसी जी के पौधे की मिट्टी नहीं लानी। जिन तुलसी जी का पूजन होता है उन्हीं की मिट्टी से यह उपाय करना है। और रविवार के दिन ना तो तुलसी जी का पूजन करें और ना ही उनकी मिट्टी लें।
रविवार के दिन घर में रखी हुई तुलसी जी की मिट्टी से आप तिलक कर सकते हैं। इसके साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि महिलाएं पीरियड्स के दौरान ना तो तुलसी जी की मिट्टी लाएं और ना ही तुलसी जी की मिट्टी से अपने माथे पर तिलक करें। तुलसी जी की मिट्टी का ये बहुत ही अचूक उपाय है। आप इस उपाय को पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ करें। आप देखेंगे धीरे धीरे आपके घर में से दरिद्रता और गरीबी खत्म हो जाएगी। इस उपाय का असर एक दिन में नहीं होगा, लेकिन एक दिन जरूर होगा। आप पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ इस उपाय को करें। भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी जी और तुलसी माँ की कृपा से आपको इसका लाभ होगा। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.